नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में हम ग्रीन स्क्रीन को रिमूव करना सीखेंगे. इसके लिए हमने टाइम लाइन में एक वीडियो रख लिया है. फिर हमें एफेक्ट्स पैनल में जाकर अल्ट्रा की नाम के एफेक्ट को सर्च करना है. फिर इसे ड्राइग एंड ड्रॉप करके आपको अपनी टाइम लाइन में पुट करना है. ध्यान रहे, आपकी वीडियो सिलेक्ट होनी चाहिए. फिर आपको एफेक्ट कंट्रोल्स के टैब में अल्ट्रा की का ओप्शन मिलेगा. इस उप्शन में आपको यहाँ पे एक आई ड्रॉपर टूल मिलेगा, जिस पर आपको क्लिक करना है. और आपकी वीडियो में जहां ग्रीन स्क्रीन है, वहां टैप करना है. आप देखेंगे कि ग्रीन स्क्रीन रिमूव हो जाएगी. इसके बाद आप यहाँ पे जो भी चीज इस ग्रीन स्क्रीन में रखना चाहते हैं, उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके टाइम लाइन में ले आईए. जैसे कि मैंने यहाँ एक फोटो ड्रैग एंड ड्रॉप की है. इसके बाद क्या करना है? जो भी चीज लेके आए हैं, उसे आपको ऊपर की लेर में रखते ना है. जैसा कि वीडियो में दिखा रहा हूँ. आप जो भी चीज ग्रीन स्क्रीन में चाहते हैं, मेक शूर वो नीचे वाली लेर में होना चाहिए. इसके बाद आप Effect Controls के टैब में जाकर अपनी मनपसंद सेटिंग्स कर सकते हैं और उसे एड़जस्ट कर सकते हैं. तो हमने ये सीखा, ग्रीन स्क्रीन कैसे रिमूव करते हैं और अपनी मनपसंद फोटेज या फोटो को ग्रीन स्क्रीन हटाकर कैसे लगा सकते हैं. वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.